नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Banker's Hub यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। दोस्तों ये सीरीज जरूर देखते रहिए, पूरी की पूरी देखते रहिए। अगर आप बीच में आ रहे हैं तो इस सीरीज को पूरा शुरू से देखिएगा आखिरी तक। puzzle में एकदम बेहतरीन लेवल पर आप puzzle बना पाओगे दो दो तीन तीन मिनट में। और ए एल वन जीरो ये अनलॉक कोड है, Unacademy का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, A L one zero code use कर लीजिए, आप लोगों को जितनी भी फ्री क्लासेस हैं Unacademy पर वो देख पाएंगे। अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं पेड कोर्सेज में मैथ्स और रीजनिंग, तो दोनों सब्जेक्ट की जो फीस है वो मात्र आपको यहाँ पर दिख रही है, इतने में आपको मिल जाएगा। कोड आपको लगाना है ए एल वन जीरो या फिर ए एल टू जीरो। ये डिस्काउंट जो है दोस्तों ये चेंज होते रहता है, तो प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करिए, तीन मिनट का समय है आप लोगों के पास। क्वेश्चन की लेंथ को देखकर मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो एक बार वीडियो को पॉज कर लीजिए पहले और बनाने की कोशिश करिए। चलिए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों ने वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश की होगी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या बोल रहा है, ten person sit in two parallel rows A B C D E. सबसे पहली चीज तो ये, यहां पर जिसने पूरे पूरे नाम लिखे, सबसे बड़ी गलती आपने कर दी कि आपको पूरे नाम लिखने ही नहीं थे, आपको सिर्फ लिखना था A B C D E, sit in row one and faces in south direction, P K R S T, ये सारे के सारे रो टू पे बैठते हैं और नॉर्थ की तरफ फेस करते हैं। तो इतना शॉर्ट में लिखते हैं आपका क्वेश्चन वैसे ही जल्दी बन जाता, एक आध डेढ़ मिनट तो आपका नाम लिखने में ही खराब हो गया होगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ऐसे यहाँ पर दो रो बना लेते हैं जिसमें कि पांच लोग बैठे हैं, तो एक दो तीन चार और ये पांच। अब बोला क्या है आपको, A B C D E जो है ये रो वन पे बैठते हैं, साउथ की तरफ देख रहे हैं। A B C D E जो है ये साउथ की तरफ देख रहे हैं। P K R S T, P K R S T ये नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं, ठीक है। Each person who sit in row one faces each person who sit in row two. K faces the one who sit second to right of A. K faces the one, K किसको फेस कर रहा है, उस बंदे को फेस कर रहा है जो सेकंड टू राइट में बैठा है, किससे, ए से। तो भाई इसका सेकंड टू राइट इस तरफ हो जाएगा क्योंकि ये साउथ देख रहा है। ऐसे अगर मैं नीचे की तरफ देखूंगा तो साउथ इस तरफ हो जाएगा ना, तो बस वही चीज यहां पर ए के इस तरफ हो गया। सी फेसेस आर, सी जो है वो आर को फेस कर रहा है, तो यहां बना लेते हैं सी जो है ये आर के सामने है। C is an immediate neighbour of A, C जो है ये ए का इमीडिएट नेबर है, तो या तो ए इधर होगा या तो इधर होगा। Two person sit between S and the one who faces D, two person sit between S and the person who faces D. तो दो लोग बैठते हैं एस और उस पर्सन के जो डी को फेस कर रहा है। अब ये जो डी है वो जरूरी नहीं कि राइट साइड में ही हो, हो सकता है एस से दो छोड़कर इस तरफ कोई पर्सन होता उसके सामने भी डी आ सकता था।
B sits third to right of D, B जो है वो थर्ड टू राइट में डी से, तो देखो डी का राइट किधर होगा, फिर से वही बात हो गई, डी ऊपर है ना, नीचे देख रहा है ऐसे, तो राइट इस तरफ हो गया, तो डी का first second third to right में बी आ जाएगा ऐसे, मतलब कि इसके सामने आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। अब बोल रहा है B sits third to right of D, P does not face D, P जो है वो डी को फेस नहीं करता, तो डी के सामने यहां पर पी नहीं आना चाहिए, ठीक। अब यहां पर डॉट मेथड का यूज करते हैं दोस्तों, कैसे यूज करेंगे ध्यान से सुनिएगा। ये आपको पता है ना, डी से दो छोड़कर बी लेना है, तो या तो आप बी को एंड पे ले लो या तो डी को एंड पे ले लो और अपनी कंडीशन को स्टार्ट कर दो। या तो बी को यहां ले लो या तो डी को इस एंड पे ले लो और स्टार्ट कर दो। तो मैं क्या करता हूं, मैं डी को इस वाले एंड पे ले लेता हूं और स्टार्ट कर देता हूं। तो अगर मैंने डी को यहां पर लिया, दो छोड़कर बी रखना है, दो छोड़कर बी यहां पर रख दिया मैंने, बी के सामने एस है, यहां पर एस आ गया, डी के सामने पी नहीं होना चाहिए, मतलब यहां पर पी नहीं आ सकता, ठीक है। अब उसके बाद देखो ए से दूसरे पर्सन के सामने के होना चाहिए, ए से दूसरे पर्सन के सामने के होना चाहिए, ठीक। अगर ए को यहां रखता हूं तो दूसरे पर्सन के सामने के हो नहीं सकता, इसलिए ए को यहां रख दो, दूसरे पर्सन के सामने के हो सकता है। सी के सामने आर रखना है और सी जो है वो ए का नेबर है, तो ए का नेबर यहां तो सी आ नहीं सकता, तो ए का नेबर यहां पर सी को रख दो, इसके सामने आर को यहां पर रख दो। पी अगर यहां नहीं आ सकता तो पी यहां पर आ जाएगा, बचा क्या है आपके पास टी, उसको रख दो यहां पर, A B C D E उसको रख दो यहां पर, क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। बड़ा सिंपल था, डॉट मेथड, इसको डॉट मेथड बोलते हैं। अच्छा, डी को अगर मैं इधर नहीं रख के बी को इधर रखता एंड पे तो क्या होता, उसको भी चलो मैं सॉल्व करके दिखाता हूं कि कैसे डॉट मेथड का यूज करके हम उसको भी सही कर सकते थे। तो पहले इसका आंसर चेक कर लेते हैं। E B A C D, E B A C D, K S P R T, K S P R T, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसको ना एक बार चेक करके दिखाता हूं कि अगर मैं डी को नहीं लेता और मैं बी को इस तरफ लेता, हालांकि एक्सपीरियंस के साथ दोस्तों आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि किसको कहां लेना है। ये सब चीजें मेरे को एक्सपीरियंस से ही आई हैं, ऐसा नहीं कि मैं आंसर देख के आपको बता रहा हूं। एक्सपीरियंस धीरे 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 आप जब प्रैक्टिस करते रहोगे तो ये चीजें आप समझ जाओगे। चलो बी वाला लेके बताता हूं। अब अगर आप बी को अगर यहां पर ले लिए होते ना, ऐसे बी को और एस को यहां पर ले लिए होते, तो देखो दो छोड़कर डी रखना है, डी यहां पर आ गया, ठीक। डी के सामने पी नहीं आना चाहिए, यहां पर पी नहीं आ सकता। अब ध्यान से देखिए, आपको क्या पता है कि ए के बगल में सी रखना है जिसके सामने आर चाहिए, और ए से सेकंड पर्सन जो है उसके सामने के चाहिए। ए को यहां रखोगे सेकंड पर्सन है नहीं, नहीं रख सकते। ए को यहां रखोगे सेकंड पर्सन के सामने आप के को रख नहीं सकते। ए के लिए यही वाली जगह दिख रही है, ठीक, ये वाली जगह दिख रही है। अगर मैं ए को, चलो यहां रख के दिखा रहा हूं, अगर मैं ए को यहां रखता हूं तो इसका नेबर सी कहां आएगा फिर? सी नहीं आ रहा ना, गलत हो गया ना कंडीशन। इसीलिए क्या करेंगे हम, इसको यहां भी ए को नहीं रख पा रहे, यहां भी ए को नहीं रख पा रहे, यहां भी ए को नहीं रख पा रहे, तो हम क्या करेंगे, डॉट मेथड का यूज करेंगे। डॉट मेथड क्या कहता है कि अगर आप कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो पा रही है ना, तो आप फिर एक इधर का हटा दो और एक इधर लगा दो ऐसा। अब देखो आपका आंसर वही बन गया जो हमने पहले बनाया था। तो अब देखो ए को आप यहां पर रख सकते हो क्या? नहीं, क्योंकि इसके सामने के नहीं आ पाएगा, इसलिए ए को यहां रख देंगे, सेकंड के सामने यहां पर के आ गया।
ठीक है, और क्या बचा था, ए के बगल में सी चाहिए था जिसके सामने आर है, पी यहाँ नहीं आ सकता तो पी यहाँ आ जाएगा, बचा था टी और यहाँ बचा था ई, तो ये सॉल्व हो गया। तो आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि अगर सर हम ऐसा रखते तो क्या होता, वैसा रखते तो क्या होता। ये सब चीज़ें प्रैक्टिस के साथ धीरे धीरे आप सीखते जाएंगे। कोशिश करते रहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और ये छोटे छोटे वीडियोज़ जो हैं जो हैं आपको ज़ीरो से हीरो बना सकते हैं, इसलिए इस सीरीज़ को फॉलो करते रहिए, रिकमेंड भी करिएगा आप। अगर आपको इस सीरीज़ से फ़ायदा मिलता है तो जितने भी न्यू स्टूडेंट्स आते हैं, अगर आपको कहीं भी कोई भी पूछता है तो प्लीज़ दोस्तों रिकमेंड करिए। किसी की हेल्प करोगे आप तो आपको भी हेल्प मिलती रहेगी, ठीक है। जैसे मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ, आप किसी और की हेल्प कर दो, बस। All the best, you can and you will. अगर आप चाहें तो Subscription अगर आप लेना चाहते हैं तो Subscription के बारे में मैंने शुरू में बता दिया है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन वगैरह में मिल जाएगा। मेरी क्लासेस मेंस की एक तारीख से स्टार्ट हो रही हैं और डीआई का भी प्री बेसिक से एकदम जीरो लेवल से मैं डीआई स्टार्ट करने वाला हूं। अगर आपसे डीआई नहीं बनते, परसेंटेज रेशियो नहीं आता, कोई टेंशन की बात नहीं है, पहली क्लास से परसेंटेज रेशियो भी साथ में मैं सिखाऊंगा, जिससे कि आपके डीआई भी बनने लगे। क्लासेस की टाइमिंग सुबह दस बजे और शाम को साढ़े छः बजे होने वाले हैं। सुबह दस बजे reasoning की क्लास, शाम को साढ़े छः बजे क्वांट की क्लास। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।